नमस्कार दोस्तों मैं चित्रा शिवास्तव गल्फ ट्रेनिंग इंस्टिटूट के एक नए वीडियो में आप सब का तहे दिल से स्वागत करती हूँ कैसे हैं आप लोग सभी हम लोग उम्मीद करते कि आप लोग सब स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे और तंदरुस्थ होंगे जी हाँ दोस्तों गल्फ ट्रेनिंग इंस्टिटूट जो एक नामी नाम कमा चुका है इस इंडस्ट्री में जहां हम लोग टेकनिकल और ऑपरेटिंग ट्रेड अपने स्टूडेंस को ओफर करते हैं बहुत सारे हमारे पास ट्रेड्स अवेलिबल है दोस्तों जैसा कि टेक इसके लिए यह दोनों दोस्तों हमारे जो सामने खड़े हैं जो कि हाइड्र ऑपरेटिंग करके यहां से अब हमारा सर्टिफिकेट प्राप्त करके अच्छी जगे पे जा रहे हैं और इनको शुपामने तो हम देंगे हमारे स्टूडेंस हैं तो हम लोग बत पुश है इनक के लोग बहुत ऐक अच्छी तरीके से जान रहे हैं की हईड्र क्रन एक ऐससा क्रेन हैं जिसको कड़ने के बाद जिसका जी सेकने के बाद आप पस जौफिक्स ही रास्ते ख़ल जाते हैं थिए गये हैं तो आप mobile crane काफी अची तरीके से चला सकते हैं आप और भी crane सचे से operate कर सकते हैं क्योंकि ये एक ऐसा crane है जो कि इसकी काफी demand है इसकी इंड़स्ट्री बेंड होती है इसका आप जहां पर भीजाए Hydro crane आपको एक ऐसा crane है जिसको सीखने के बाद आपके पास job opportunities बहुत खुलके आती है दोस्तों और आप लोग के demands भी होती है कि हमें job चाहिए मैम तो यह अच्छा trade है तो आएए जादा समय नगवाते हुए चलते हैं हमारे student के पास और जानी लेते हैं इन से की कैसा रहा इनका practical कैसे मिलीने थियोरिक आईए आपका good name अपेंद्र कहां से हो गाजीपूर यूपी गाजीपूर तो सबसे पहले तो जानना चाहूंगे गर्फ्रीनिंग इंस्ट्यूट के बारे में कैसे पता चला मैं यूटूब के द्वारा पता चला मैं और एक पहले से हमारे फ्रेंड कर आपके तो चैसा कांसलिंग हुआ जो बताया गया उससे साथ से क्या आपकी ट्रेइनिंग हुई है जी मैं मुझसे भी बहुत अच्छा हुआ है तो बताईए थोड़ा सा थियोरी पार्ट कैसा रहा थिवरी बहुत अच्छे से कराएं गये सद्दाप्सुर ने करा है बह आप तो अच्छे से कर सकते हैं पहले गये थे तो वहां पर कर पा रहे थे उनकोजे तो आप बिल्कुल फ्रेश आये थे आपका क्वालिफिकेशन क्या है तो समझने में कोई ऐसा तो नहीं कि हमारे बहुत सारे वीवर्स की परिशानी रती में पड़े लिखे नहीं है क्या हम थेऊरी समझ पाएंगे थोड़ा समझाईए थेऊरी पार्ट में कुछ ऐसा मुशकिल है लगता है मुशकिल नहीं बहुत अच्छे तरह के समझा जाते हैं दो तीन बर पूछो बताते हैंसा कोई ने यहां पर ब्रेक लेकर बोलना चाहूंगी दोस्तों देखिए अगर जादा पड़े लिखे नहीं भी हैं तो भी आप अपरेटिंग त्रेड आराम से कर सकते हैं जो थोरी पार्टे हो कोई मुश्किल नहीं है आपकी लैंग्विज में समझाया जाता है हिंदी में नोट्स दिये जाते हैं बिल्कुल उपेंद्रेश की तरीके से समझाया गया मैं पहले आदा गंटा मिलता था फिर चालिसमेंट हुआ अभी चलवाते थे तो मतलब महनत पूरी करवाई प्रैक्टिकल फील पे आपसे तो अभी क्या आप इतने कॉन्फिटेंट हो कि जहां पर जाओगे चला पाओगे जी कहीं भी चला सकते हैं तो देखा दोस्तों कि कैसे इनका रहा प्रैक्टिकल है क्या क्या है झाल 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 यह जाल तो देखाऄ दोस्तों आपने किस तरही के से इनोंने प्रैक्टिकल पे मशीन को ओपे किया तो आपने देखा और देखकर के समझा होगा कि कितना अच्छा यह लोग ऑपरेट कर पा रहे हैं मशीन पो तो चलिए देखते हैं हमारे दूस्रे सुनेन मुमताज अंसारी कैसे हैं जाने में यूटूब के माध्यम से ही जाने और मतलब फोन करके पता कि आप से ही बात हुआ अच्छी तरक ऐसे आने के बाद मतलब समझें कि हाँ यहीं इसे चूट मतलब बेश्ट है थोड़ा ऐसा था कि मुझे याद आ रहे है मुमताज थोड़ा भरोसा नहीं था लोग थोड़ा करते हैं कि क्या इंस्टिटूट में कैसा पढ़ाया जाएगा क्या सच या गलत है कैसा लगा इंस्टिटूट में या लेनिंग करके हमें जहां तक कि मतलब नोलेज मिला जनकारी हुआ और मतलब खुछ से यहां पे देखा ठीरी बहुत ही अच्छा बहतरीं सदाव सर हम लोगों को मतलब बताया गया और वही सर पढ़ा है जो कि आज हम लोग को ऐसा फिलिंग हो रहा है कि कम्याब हो गया और प्रेटिकल में भ भी बहुत बहुत हम लोगों को सिखाए और मतलब जादा से जादा बताने की कोशिस के आज हम लोग कम्याब हो गया अब हम लोग को आपस में अनुभाव हो रहा है कि हम कहीं भी जाके हम मसीन ऑपरेट कर सकते हैं चला सकते हैं आपका बढ़ गया है जैसा कि आपकी बातों आपको अगर दे दिया जाए मुबाइल क्रेन ऑपरेट कर पाईएगा जी कर लेंगे कर पाईएगा जी जी दोस्तों ये कॉंफिडेंस आता है खुद से सीख करके जो इनके आप इनके मूं से सुन रहे हैं इनको ना सिखाया गया ना पढ़ाया गया ये खुद के दिल से ब आत्मारे में की कैसा है अच्छा है और आपको कोर्स के लिए कोर्स बताइए कि प्राक्टिकल फील्ड पर जब आप उतरे जब आपको वहां पर ट्रेनिंग मिली सर से क्या आपको कुछ ऐसे complications आई, जो आपको सर्ड ने clear किया, आपको मेहनत करवाई यापसे काम करवाइ, यह थोड़ा बताए, practical कैसा मिला को? जी practical जितना हम सोचे नहीं थे उससे बढ़के मिला practical में. जैसे की starting में थोड़ा डर लग रहा था कि इतना बड़ा machine है, कहीं होगा, नहीं होगा लेकिन बैटने के बाद फिर हाथ से लिवर देखे अच्छा था और मतलब एक से दो दिन में मुश्किल हुआ उसके बाद तिसरे चोटे दिन से कोई मुश्किल नहीं होने लगा और बहुत ही बैटरिंग से सर ने ट्रेनिंग दिये और आज जाके कम्याब हो गए तो पहले जो था ड आएगा हम पड़े लिखे नहीं हैं पड़े लिखे सारी समस्या को एक ही समाधान है आप जब तक पूछेंगे नहीं आप नहीं जानिएगा जैसा कि हम लोग आपको अपने वीडियो में हमेशा दिखाते रहते इनके मूह से आप सुनते कि इनको कितनी परिशानी आई और के बाद उन्होंने कैसे सीखा कैसे वो समझे तो आप लोग के पास भी अपॉर्चुनिटी है और यह बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है जैसा कि वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैं बता चुकी हूँ हाइड्रा क्रेन है कैसी क्रेन है जिसको सीखने के बाद आप ब बता चुकी हो एक बार सिर्बता देती हो दोस्तों की ऑपरेटिंग क्रेड में हमारे पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है हमारे पास मोबाइल क्रेन एसकावेटर डंपर लोडर ग्रेडर यह सारी मशीने मौजूद है जिसकी आपको प्रैक्टिकल बहतरीन तरीके से मिलती है और बहतरीन तरीके से आप लोगो सिखाया जाता है सीखने के बाद आप लोग घर नहीं बैठेंगे आप लोग जाएंगे जॉप पर अपना सपना करेंगे पूरा जिसका जॉप हाइड्र क्रेन का अगर आप सैलरी स्टेटिस पूछे तो वह भी दोस्तों बहु अच्छे जॉब आप देखा आपने इसी के साथ बताना चाहूंगे कि यह सारे अपरेटिंग ट्रेज जो हमारे पास अवेलेबल हैं खुशी खुशी आप लोग के स्ट्रीन पे जो नंबर है अवेलेबल है उन नंबर पर आप कॉल करके जानकारी हासिल कर सकते हैं हमारे व आपके सारे की और वीडियो आपको मिल सके इंफरमेशन आपके साथ शेयर कर सके और जो लोग घर बैठे हैं जो सोच रहे हैं क्या करना है क्या नहीं करना है फोन कीजिए फोन उठाए और हमसे इंक्वाइरी लिजिए जादा से जादा सब्स्राइब कीजिएगा चैनल को लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए आपके विचार कैसे हैं वीडियो कैसा लगा ऐसी वीडियो आप तक और लाने के लिए हम लोग हमेशा तयार बैठे हैं बस आपकी कमेंट का इंतजार है इसी के साथ मैं विदा लेती हूँ थांक्यू जै हिन जै है बादे!